Good morning class eighth, पाठ तेरह, आश्रम व्यवस्था। आज हम इसके प्रश्न उत्तर चर्चा को आगे बढ़ाएँगे। कल हमने इसके तीन प्रश्न किए थे। चौथा प्रश्न है, गृहस्थ आश्रम को सबसे ऊंचा और श्रेष्ठ क्यों माना जाता है? गृहस्थ आश्रम को सभी आश्रमों से ऊंचा और श्रेष्ठ माना गया है, क्योंकि बाकी तीन आश्रमों के मनुष्यों के लिए भोजन, वस्त्र तथा अन्य आवश्यकताओं की व्यवस्था कौन करते हैं? गृहस्थी ही करते हैं। गृहस्थी अपनी संतान का पालन पोषण तो करते ही हैं, वे देश, धर्म और समाज की सेवा भी करते हैं। देश की रक्षा, सब वस्तुओं का उत्पादन, वितरण आदि, न्याय और शासन व्यवस्था, समाज में सुख समृद्धि की व्यवस्था, ये सब कार्य कौन करते हैं? गृहस्थी ही करते हैं। इसलिए ये जो आश्रम है सबसे अधिक श्रेष्ठ और सबसे अधिक कठिन माना गया है। अगला प्रश्न है, एक वानप्रस्थी के क्या कर्तव्य हैं? बच्चों, जब व्यक्ति वानप्रस्थ आश्रम में प्रवेश करता है, वो अधिकांशतः अपनी पारिवारिक जिम्मेदारियों से मुक्त हो चुका होता है। अब उसका कर्तव्य होता है कि वानप्रस्थियों को धार्मिक पुस्तकों को अध्ययन करते रहना चाहिए तथा विद्याधन को दूसरों में बांटना चाहिए, जैसे विद्यार्थियों को पढ़ाना चाहिए, यज्ञ आदि करके प्रभु की उपासना करनी चाहिए तथा योगाभ्यास आदि ऐसे कार्य करते रहना चाहिए। हमारा लास्ट प्रश्न है, संन्यास आश्रम का क्या महत्व है? बच्चों, यह हमारा अंतिम आश्रम है संन्यास आश्रम, और इसकी आयु सीमा है पचहत्तर वर्ष से मृत्यु पर्यंत। मैंने पहले पाठ के पठन में भी आपको बताया है कि केवल भगवा वस्त्र पहनने से कोई संन्यासी नहीं बनता, ठीक है। उसे पूर्ण रूप से संसार से विरक्त होकर समाज के कल्याण के कार्य करने चाहिए। यह आश्रम बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि इस आश्रम की सहायता के बिना विद्या और धर्म की वृद्धि कभी हो ही नहीं सकती। सत्य का उपदेश करना तथा वेद आदि सत्य शास्त्रों का विचार और प्रचार करना ही एक सन्यासी का जो है वो परम कर्तव्य होता है। चलिए बच्चों, इन प्रश्नों को अपनी नोटबुक में लिखें और याद करें। Thank you.